Hello friends, welcome to Modest Maths. Friends, आज एक फरवरी NTPC के फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और हम लोगों के पास कुछ मैथ्स तथा जीके के क्वेश्चन आ चुके हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चनों का एनालिसिस करते हैं। देखिए, आज मैथ्स के बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन हम लोगों को मिला है फ्रेंड्स, और सभी शानदार क्वेश्चन मिला है। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो में पूरे अंत तक और देखिए कैसा कैसा क्वेश्चन आज के इस शिफ्ट में पूछा गया है फ्रेंड्स। तो देखिए, पहला क्वेश्चन ऐसा था, तीन हजार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से तीन वर्षों का मिश्र धन कितना होगा? तो क्योंकि साधारण ब्याज है ये, तो सिंपल इंटरेस्ट जो है कितना बन जाएगा, इंटरेस्ट जो है दस को तीन से अगर इंटू कर दिया जाए तो तीस प्रतिशत ब्याज बनेगा। मतलब टोटल जो इंटरेस्ट मिश्र धन हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा एक सौ तीस परसेंट। तो बस करना क्या है हम लोगों को, तीन हजार का एक सौ तीस परसेंट निकाल देना, एक से एक काटिए, एक से एक काट दीजिए, तेरह को तीन से इंटू कर देंगे उनचालीस में दो जीरो हो गया आंसर आपका। ये इस क्वेश्चन का सही आंसर होता फ्रेंड्स। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन ऐसा था, एक गाड़ी 20 लीटर में 150 किलोमीटर चलती है, यदि इस गाड़ी को 30 किलोमीटर चलना हो तो कितने लीटर तेल की आवश्यकता होगी? तो ऐसा है कि 20 लीटर में कितना चलता है, 150 किलोमीटर, चलना कितना है इसको, 30 किलोमीटर। किलोमीटर को किलोमीटर की जगह में लिखते हैं फ्रेंड्स। एंड कितना लीटर तेल का जरूरत पड़ेगा ये फाइंड करना है। चलिए काट देंगे, देखिए 30 से कट जाएगा फ्रेंड्स ये 5, 5 से ये कट जाएगा 4, दैट्स मीन्स 4 लीटर तेल का आवश्यकता होगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर होता 4 लीटर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए ऐसा दिया है, एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्णों की लंबाई देखिए दिया हुआ हम लोगों को, एक है 10 सेंटीमीटर और एक है 8.2 सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए समचतुर्भुज है और इसका दोनों विकर्ण तो हम लोग को दे चुका है, तो इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया का फॉर्मूला जो होता है one by two into D one into D two, तो क्या हो जाएगा one by two into ten into eight point two, दो से इसको काट देते हैं तो कट जाएगा फ्रेंड्स फोर पॉइंट वन, दस से इंटू कर देंगे तो फोर्टी वन, ये इसका सही आंसर हो जाता।
चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन आया है आज, सभी क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त है। तीन नंबर क्रमशः तीन सात आठ के अनुपात में है, यदि इनके वर्गों का योग सात हजार आठ सौ आठ हो तो सबसे छोटी संख्या क्या है? चलिए तीन संख्या है, इसके वर्ग का योग बोला तो पहला का वर्ग कितना हो जाएगा फ्रेंड्स? चलिए डायरेक्ट वर्ग लिख दे रहे हैं, नौ, ये हो जाएगा उनचास एंड ये हो जाएगा चौंसठ। तो सबको जोड़ करके बताता है कितना आता है, सात हजार आठ सौ आठ। तो चलिए एक यूनिट का निकालते हैं हम लोग, जोड़ लेते हैं पहले चार चार आठ, सॉरी चार नौ तेरह और नौ बाईस, आठ और चार बारह, एक सौ बाईस बराबर है सात आठ जीरो आठ, ऐसा है। चलिए काटते हैं इसको हम लोग, दो से काट के छोटा कर लेते हैं एक बार, छः और एक, दो से काटते हैं तो तीन नौ जीरो चार। चलिए अब जो है छः से कटना चाहिए फ्रेंड्स, ये छः छक छत्तीस, तीन सौ साठ और फिर बच जाएगा तीस और चार, छः छः छः। चलिए कट जाएगा ये छः और चार, चौंसठ बार में कट जाएगा। तो एक यूनिट का जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटी फोर। तो हम लोग को छोटा वाला नंबर निकालना है, छोटा संख्या क्या था, थ्री था, तो इससे इंटू कर देंगे सिक्सटी फोर इंटू थ्री, तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा बारह, अट्ठारह और एक हो जाएगा उन्नीस, वन नाइन्टी टू। ये इसका सही आंसर हो जाता। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स। किसी भिन्न के अंश में तीस प्रतिशत की वृद्धि तथा हर में पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि करने से प्राप्त भिन्न चार बटा पाँच हो तो मूल भिन्न क्या है? चलिए भिन्न को मानते हैं हम लोग सौ और सौ, तो देखिए क्या क्या हो जाएगा। पहला जो है अंश में एक सौ तीस हो जाएगा एक्स एंड ये हो जाएगा एक सौ पैंसठ वाई, सौ एक्स और सौ वाई मानने से, ऐसा करने से क्या होता है भिन्न चार बटा पाँच होता है। काटते हैं हम लोग इसको, देखिए तो कट जाएगा ऐसा, पाँच से कटेगा ये फ्रेंड्स तीन बार में और तीन बार में, ये कटेगा दो से दो बार में, दो से ये कटेगा छः और पाँच, पैंसठ, ठीक है। चलिए तो हम लोग को एक्स बटा वाई निकालना है, फाइंड करना है इसका ओरिजिनल भिन्न, तो कितना हो जाएगा तैंतीस दो छियासठ, तो हो जाएगा sixty six by sixty five, ये इसका ओरिजिनल भिन्न हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन था फ्रेंड्स, तीन आठ तेरह का पचासवां पद क्या होगा? देखिए ये एपी का क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी का एपी का क्वेश्चन मिला, जिसमें ए हम लोगों के पास देखिए मिला हुआ है फ्रेंड्स तीन, ए के बाद डी, अंतर कितना कितना का है, पाँच का। एन बोला है कि पचासवां पद निकालना है हम लोगों को, तो एन हो गया फिफ्टी। अब निकालना क्या हम लोग को, टी एन, तो एन के जगह क्या रख लेते हैं हम लोग, पचासवां पद निकालना है तो पचास। फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो ए कितना है फ्रेंड्स, पाँच है, प्लस पचास माइनस एक इंटू पाँच, सॉरी यहाँ पे ए जो है तीन है ना, तीन प्लस पचास माइनस वन इंटू पाँच। चलिए तो देखिए ये हो जाएगा थ्री प्लस ये हो जाएगा पच्चीस, दो सौ पचास में पाँच माइनस हो जाएगा तो दो सौ पैंतालीस, तो ये इसका आंसर आ जाएगा दो सौ अड़तालीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए साइन ए माइनस बी बराबर one by two and cos A plus B बराबर वन बाई टू, तो ए तथा बी का मान क्या होगा? तो अब देखिए साइन में वन बाई टू किसका वैल्यू होता है, तो इसमें होता है तीस डिग्री का, एंड कॉस में होता है सिक्सटी डिग्री का। तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, ए माइनस बी बराबर तीस degree and A plus B बराबर साठ डिग्री। बी बी कैंसिल हो जाएगा, टू ए बराबर आएगा फ्रेंड्स नब्बे, तो ए बराबर आएगा पैंतालीस। अब ए बराबर अगर पैंतालीस आ गया है, जबकि ए प्लस बी है साठ, तो बी बराबर हो जाएगा पंद्रह। यही पूछ रहा था हम लोग से। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट है, किसी संख्या के वर्ग में से उस संख्या को घटाने पर शेष 812 बचता है, तो वह संख्या क्या है? क्वेश्चन ऐसा है, कोई संख्या है उसी के वर्ग में से इसी संख्या को घटाने में से हम लोगों को क्या मिलता है, 812। तो नॉर्मली से इसको देख सकते हैं फ्रेंड्स कि 812 के आसपास किसी का स्क्वायर होता है क्या? तो देखिए सबसे पहले 900 तो पता है हम लोगों को 30 का होता है, ठीक उससे पीछे जाएंगे क्योंकि आगे तो जाना नहीं है उतना। तो 30 से छोटा किसका स्क्वायर होता है, 29 का। कितना होता है, 29 का स्क्वायर होता है फ्रेंड्स 841।
आठ सौ इकतालीस। तो बैठा के देख लेते हैं क्या ये फिट बैठता है। आठ सौ इकतालीस में से अगर उनतीस माइनस करें तो हम लोगों के पास आठ सौ बारह आता है, तो बारह उनतीस हाँ आ जाता है। तो वो एक्स क्या हो जाएगा, वो संख्या हो जाएगा उनतीस। ये आंसर हो गया इसका। चलिए मैथ्स का लास्ट क्वेश्चन था फ्रेंड्स, आज सभी क्वेश्चन जबरदस्त शानदार था। नेक्स्ट है आप देखिए एलपीजी का पूर्ण रूप क्या है, तो liquefied petroleum gas. Red cross day कब मनाया जाता है? आठ मई। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? राजस्थान। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ है? तो वैशाली। अगर ये पूछ लिया जाए कि वे कितने नंबर के तीर्थंकर थे, तो चौबीसवें नंबर के। मधुबनी पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है? तो बिहार। प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन थी? तो सरोजिनी नायडू। अगर ये पूछा जाए कि प्रथम भार, भारतीय नहीं पूछा जाए, सिर्फ पूछा जाए कि प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन थी, तो एनी बेसेंट। अब देखिए पूना पैक्ट से दूसरा क्वेश्चन फिर से पूछा क्या, पूना पैक्ट समझौता किसके बीच हुआ था? तो वो हुआ था महात्मा गांधी तथा भीमराव अंबेडकर। इससे पहले पूछ चुका था ये कब हुआ था, तो वो हुआ था उन्नीस सौ बत्तीस में। भारत में पहली बार इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। इस समय पहली बार इंटरनेट की सेवा शुरुआत हुई थी। चलिए लास्ट क्वेश्चन फ्रेंड जो आज हम लोगों को मिला, आज का लास्ट क्वेश्चन, दांडी मार्च की शुरुआत कब हुई थी? देखिए इससे क्वेश्चन लगातार पूछा जा रहा है दांडी मार्च से रिलेटेड, तो कब हुआ था? बारह मार्च उन्नीस सौ तीस। फ्रेंड्स अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया, हेल्पफुल लगा, तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें और हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।